CANDLE SETIC PATTERN और चार्ट के उपर इस तरह फॉर्मेशन के बाद जो down 10 चल रहा था उसका momentum में break लाग जाता है। अगर next कोई candle अच्छे volume के साथ इस spinning bottom के high के उपर close कर देता है तो एक bullish reversal को indicate करता है। और अगर एक कुछ session up 10 के बाद बान रहा है तो इसे spinning top pattern कहा जाता है। और चार्ट के उपर इस तरह formation के बाद जो up 10 चल रहा होता है उसका momentum में break लाग जाता है। अगर next कोई candle अच्छे volume के साथ इस candle के low के नीचे close कर जाता है तो एक bearish reversal को indicate करता है।